तो आप लोगों का स्वागत है Technical Exam में। जैसे पता है कि आप लोगों का RRB NTPC का एग्ज़ाम आउट हो चुका है और बहुत लोगों का कन्फ्यूजन है, बहुत लोग कोचिंग वाले स्कैम बना रहे हैं कि ये सारी चीज़ें स्कैम यहाँ चल रही है, नहीं स्कैम चल रही है, स्कैम आरआरबी ने गलत रिजल्ट दिया है। तो भाई उन्होंने साफ क्लेरिफाई कर दिया है। आप देखिए, किसी कोचिंग के मुद्दे पे मत पड़िए। और NTPC CBT 1 result में डायरेक्टली उन्होंने लिखा है गाइस, और ये सुन लीजिए। और जो लोग वेट करेंगे टायर क्या कहते हैं कि दोबारा रिजल्ट आएगा, कुछ भी नहीं आने वाला है, साफ लिखा है, आप पढ़ लीजिए क्यों ऐसा हुआ है, क्यों आपको 20 गुना ही लिए हैं उन्होंने और कोई गलती उन्होंने नहीं, और जो स्टूडेंट का बार बार नंबर नाम है, 5-6 बार जो भी नाम है वो इस वजह से है। इस वीडियो को पूरा देखिएगा, ठीक है। तो इन्होंने साफ ये सारी चीज़ें आप पढ़ सकते हो। बाकी मैं एक पॉइंट को मैं समझाना चाहूँगा। देखिए यहाँ पे इन्होंने, आप पढ़ोगे इंग्लिश तो आपको जो कोचिंग वाली इंग्लिश नहीं आती उनको क्या मैं बोलूँ दोस्तों, ठीक है। उन्होंने साफ बोला है कि जैसे कि आपको पता है सी बी टी 1 जैसे 6 पोस्ट थे आपके, 6 पोस्ट कलर के थे, स्टेशन मास्टर के थे, डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट थे। तो उसमें क्या हुआ, जैसे आपके ठीक है ए से ले के आपके 6 तक पोस्ट है, ठीक है। तो मान लो 1 से 6 तक पोस्ट है। उसके बाद आपका <coughs> खांसी आ रहा है दोस्तों, सबका जो डिफ़िकल्टी लेवल है 1 से लेकर 6 तक सबका डिफरेंट डिफरेंट है। कलर का अलग होगा, स्टेशन मास्टर का अलग, गार्ड का अलग होगा, क्योंकि एग्जाम डिफरेंट होते हैं भाई। सी बी टी 1 के लिए सबके कॉमन थे, बट सी, सी बी टी 2 में जब जाओगे ना, सी बी टी 2 में सबका डिफ़िकल्टी लेवल अलग अलग होगा 1 से 6 तक का, और सबका एग्ज़ाम सेपरेट होगा। मान लीजिए, मान लीजिए आप लोग, आपका 94 मार्क्स आया, आप चार छः, छः लेवल के लिए आप फॉर्म फिल किए तो छः क्वालिफाइड हुए, तो उसका एग्ज़ाम डिफरेंट होगा। मान लीजिए आपका 6 का मान लो आप दिए, 6 लेवल का एग्ज़ाम दिए नहीं हुआ, ठीक है, उसका कट ऑफ आप नहीं क्लियर, बट आप क्या कहते हैं लेवल 2 का कट ऑफ क्लियर कर लिए तो आपका सिलेक्शन यहाँ हो जाएगा ना, यहाँ नहीं होगा। तो क्योंकि इसी की वजह से आपको डिफरेंट एग्जाम होगा, छहों का डिफरेंट टाइम एग्जाम वहाँ पे आप छहों का अलग तरीके से दे पाओगे एग्जाम, इसीलिए। और आप जैसे स्टेशन मास्टर का थोड़ा सा टफ पेपर होगा, अच्छी जॉब है, तो यहाँ पे मान लीजिए आप कट ऑफ क्लियर नहीं कर पाते हैं, गार्ड में क्लियर कर लेते हैं कट ऑफ, वहाँ सिलेक्शन हो जाएगा। अब जो कट ऑफ बंदा ने छहों का क्लियर करके बैठा है तो उसको चांस तो मिलेगा ना, जिनका नहीं हुआ इसी के वजह से ये 7 गुना लिए हैं। तो नाम ज़्यादा है लोगों का गाइस, ये स्कैम के चक्कर में मत करें। रेलवे ने अपना दे दिया, रेलवे चेंज नहीं करने वाला है, समझ लीजिए। और साफ यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे साफ लिखा है अकॉर्डिंग टू, देख लीजिए यहाँ पे सारा चीज़ पढ़ सकते हैं आप लोग। Separate exam, second CBT should be the separate exam for each group, level 2 3 4 5 6 where the different grade level of difficulty. तो यहाँ से ये पॉइंट आपको याद रखना है गाइज, किसी कोचिंग के झांसे में मत पड़ो, कोर्स बेचना है, सब कुछ करना है गाइज, ये समझ लीजिए, ठीक है। बाकी इन्होंने फाइनलाइज कर दिया, पहले इन्होंने नोटिफिकेशन में दिया, जाके पढ़िए और ये चीज़ें सर, और ज़्यादा मुद्दा पे मत बनिए प्लीज़ गाइज। और ये समझिए चीज़ों को, उन्होंने पहले क्लेरिफाई कर दिया और पहले नोटिफिकेशन में दे रखा था।
ठीक है। बाकी वीडियो अच्छी लगती हो तो लाइक एंड शेयर कीजिए, और आपके भला के लिए मैंने बोला है, ज़्यादा ये सब चीज़ें में मत पड़िए guys. Thank you guys, video देखा, nice day and bye bye and take care guys, love you.